तो दोस्तों, इस एप्लीकेशन को आप लोग बहुत अच्छी तरीके से जान रहे होंगे। इसका नाम है payrupik instant loan app और ये कंपनी आरबीआई से रजिस्टर्ड है, एनबीएफसी पार्टनर है, ऐसा इनका मानना है। यहाँ पर इस एप्लीकेशन में आपको लोन मिलेगा सिर्फ बीस हज़ार रुपये तक का, मतलब छोटा अमाउंट है बट ठीक ठाक है। और यहाँ से काफ़ी लोगों ने लोन लिया भी है, काफ़ी का लोन चल भी रहा है। और ये एप्लीकेशन कोई नई नहीं है, बहुत पुरानी कंपनी है। लेकिन सवाल यहाँ पर ये है कि काफ़ी लोग इसकी सर्विस से बहुत खुश हैं और काफ़ी लोग इसकी सर्विस से काफ़ी ज़्यादा डीमोटिवेट है, ठीक है। तो जो बंदे डीमोटिवेट है वो अपना अकाउंट क्लोज करवाना चाहते हो। काफ़ी लोगों ने कमेंट भी किया कि क्या इसका हम अकाउंट और डाटा परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। तो पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। आपका भाई आपके लिए जेन्युइन जानकारी लेकर के आता है जो कि बहुत ही हेल्पफुल होती है आप सभी के लिए। तो सबसे पहले देखो, अगर आप सर्टिफाइड हैं, लोन लेते रहते हैं तो कोई बात नहीं। अगर आप हटाना चाहते हैं अकाउंट तो डेफिनेटली आप इसका अकाउंट डिलीट करवा सकते हो। कैसे? जैसे आप एप्लीकेशन के अंदर आओगे तो नीचे एक अकाउंट वाला ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये वाला आपको सिंपल सा इसी पे क्लिक कर देना, ठीक। तो जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो कि जैसे मैंने अपना अकाउंट लॉगिन किया तो मेरी जो क्रेडिट लिमिट है इस एप्लीकेशन के अंदर वो है पाँच हज़ार रुपये की, ठीक है। और मैं इसको यूज भी नहीं करता, ठीक। तो डिलीट कैसे होगा? अकाउंट वाले सेक्शन पे क्लिक करना होगा, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद आपके सामने ये पेज आ जाएंगे। फिर आपको कहाँ पर क्लिक करना है मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है दोस्तों। फिर आपको यहाँ पर एक सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, सेटिंग वाला, आपको इस पर क्लिक करना है। और इसके बाद आपके सामने ये ऑप्शन आएंगे और यहाँ पर अकाउंट मैनेजमेंट का ऑप्शन आएगा, ठीक है। आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पर आगे डिलीट अकाउंट, ठीक, आप यहाँ पर डिलीट अकाउंट पे क्लिक कर देंगे। और क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर आपको एक रीज़न देना होगा। रीज़न देने के बाद सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद दोस्तों, रीज़न देने के बाद यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में कुछ लिखना होगा कि आप अकाउंट को क्यों डिलीट करना चाहते हो, लिख करके सबमिट कर देना है। एक ओटीपी जाएगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर, ओटीपी को फिलअप करना है और अकाउंट डिलीट हो जाएगा। कितने दिनों में? दो दिनों में, ठीक है।
और मेरा ये खुद का एक्सपीरियंस किया हुआ है, मैंने खुद एक अकाउंट डिलीट किया हुआ है, तो मुझे पता है कि इसका अकाउंट इसी प्रकार से डिलीट होता है। लेकिन यहाँ पर एक बात मैं आपको आ, बता देना चाहता हूँ कि अगर आपने एक बार payrupik एप्लीकेशन का अकाउंट डिलीट कर दिया तो इन फ्यूचर आप कभी भी उस डॉक्यूमेंट से अकाउंट ओपन नहीं कर पाएंगे। इतना आप ध्यान ज़रूर रखें। आपका डाटा हमेशा के लिए डिलीट किया जाता है और अकाउंट परमानेंटली क्लोज किया जाता है उस डाटा के बेसिक पे, समझ गए। तो ये आपको जानना ज़रूरी है। और उसके बाद अगर आप डिलीट करना चाहते हो तो हंड्रेड परसेंट आपका अकाउंट एंड डाटा डिलीट हो जाएगा। तो वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर लिख के बताएं। अच्छा लगा तो एक लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर करें। कोई कन्फ्यूजन है तो कमेंट कर, कन्फ्यूजन है तो कमेंट में पूछ भी लें, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।